हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में एक और ज़बरदस्त intraday trading strategy के ऊपर बात करने जा रहे हैं और यहाँ पे जो हम ट्रेडिंग स्ट्रेटजी के ऊपर बात करने जा रहे हैं वह है आपका based on exponential moving average and pivot point. यानी यहाँ पे हम ईएमए और पाइवट पॉइंट के बेसिस पे हम इंट्राडे के लिए ट्रेडिंग स्ट्रेटजी फॉर्म करेंगे और इस ट्रेडिंग स्ट्रेटजी का एक्यूरेसी लेवल भी काफ़ी ज़्यादा हाई होगा और आप इस ट्रेडिंग स्ट्रेटजी से लगभग आप 90% तक की एक्यूरेसी लेवल की आप उम्मीद कर सकते हैं। तो चलिए इस ट्रेडिंग स्ट्रेटजी को सीखते हैं जो कि आपका है based on exponential moving average and pivot point. यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और देख सकते हैं ये जो चार्ट है आपका निफ्टी 50 का 5 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट है, जिसके बेसिस पे आप आसानी से intraday trading कर सकते हैं। intraday trading करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। और यहाँ पे हम intraday trading strategy के ऊपर ही बात करने जा रहे हैं जिसका एक्यूरेसी लेवल काफ़ी ज़्यादा हाई होगा। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले दो इंडिकेटर यूज करना, जो कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया क्या क्या यूज करना है। सबसे पहले आपको 200 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज यानी 200 डे ईएमए यूज करना है और उसके बाद दूसरा जो इंडिकेटर हमें यूज करना है वो है आपका पाइवट पॉइंट। अब यही दो इंडिकेटर के बेसिस पे हम क्या करेंगे, intraday trading strategy फॉर्म करेंगे। लेकिन हम इन दोनों इंडिकेटर के बेसिस पे ट्रेड कैसे करेंगे वो समझने की जरूरत है। अब यहाँ पे पहला कंडीशंस क्या है, कुछ कंडीशंस को आपको ध्यान में रख के तभी ट्रेड करना होगा। पहला कंडीशंस है कि दोनों आपका एक साथ हो एक टाइम पे, तभी यहाँ पे हम ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी फाइंड करेंगे, तभी यहाँ पे हम ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। और जब आपका दोनों एक साथ हो, दोनों के बीच में ज़्यादा डिस्टेंस नहीं हो, तो प्राइस जो है क्या करना चाहिए, दोनों को आइदर सपोर्ट के रूप में ट्रीट करना चाहिए, नहीं दोनों आइदर सपोर्ट लेवल के रूप में काम करें या फिर रेसिस्टेंस के रूप में काम करे, तभी हम यहाँ पे ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। यानी जो सपोर्ट लेवल मिलना चाहिए वो क्लियर कट सपोर्ट लेवल है, कोई एक कैंडल के बेसिस पे या फिर दो कैंडल के बेसिस पे सपोर्ट लेवल फॉर्म नहीं होना चाहिए। यहाँ पे मल्टीपल कैंडल होना चाहिए या फिर बार बार सेम लेवल को रिटेस्ट करना चाहिए, तभी वो क्रूशियल सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ दिखेगा और तभी हम उसको सपोर्ट और रेजिस्टेंस के रूप में ट्रीट करेंगे, तभी हम उसको सपोर्ट और रेजिस्टेंस मानेंगे। तो बस आपको यही कंडीशन ध्यान देना है, दो इंडिकेटर को यूज करना, दोनों इंडिकेटर एक साथ रहे तभी हम ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट करेंगे, और दोनों जब एक साथ रहे आए तो दोनों सपोर्ट के रूप में काम करें या फिर रेजिस्टेंस के रूप में काम करें। अब हम इसी को चलिए समझते हैं एग्जाम्पल के थ्रू। यहाँ पे अगर हम बात करें तो सबसे पहले थोड़ा सा हम पीछे आना चाहेंगे और यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहूँगा।
अब यहाँ पे देखिए, ये आपका पाइवट पॉइंट और व्हाइट लाइन है आपका 200 EMA यानी 200 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज। और पाइवट पॉइंट आपका मल्टीपल दिखेगा, आपको मल्टीपल पाइवट पॉइंट लेवल्स मिलेगा। तो किसी भी पाइवट पॉइंट लेवल्स के आसपास हमें एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज दिखना चाहिए, तब हम ट्रेड पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। अब यहाँ पे आपको ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी थोड़ा सा कम मिल सकता है, लेकिन जब भी मिलेगा वहाँ पे एक्यूरेसी लेवल हमें ज़्यादा देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे हम फिफ्टींथ ऑफ नवंबर की ही बात कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे क्या हुआ, आपका एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज और पाइवट पॉइंट दोनों आपका एक लेवल के करीब आया है। अब प्राइस यहाँ पे आया है और यहाँ पे दोनों को क्या लिया, दोनों को सपोर्ट के रूप में ट्रीट करता हुआ दिखा। वापस से प्राइस यहाँ पे आया, दोनों को सपोर्ट के रूप में माना, फिर से प्राइस आया, दोनों को सपोर्ट के रूप में माना, यानी मल्टीपल टाइम्स इसको सपोर्ट के रूप में रिस्पेक्ट किया है। यानी यहाँ पे हम क्लियर कट बोल सकते हैं कि ये आपका पाइवट पॉइंट और एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज जो कि आपका 200 डे EMA है, वो हमारे लिए सपोर्ट के रूप में काम करता हुआ दिख रहा है। अब यहाँ पे हमें ट्रेडिंग पोजीशंस कैसे इनिशिएट करना है, यहाँ पे हम कोई पैटर्न फाइंड करेंगे, चाहे बेस्ड ऑन हाई हो लो हो, या फिर ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे, या फिर कोई कैंडलस्टिक पैटर्न फाइंड करेंगे, जैसे हम पॉजिटिव या फिर निगेटिव कैंडलस्टिक पैटर्न के बेसिस पे भी ट्रेड ले सकते हैं। यहाँ पे हमने क्या किया, इस हाईएस्ट पॉइंट और इस हाईएस्ट पॉइंट को ज्वाइन करते हुए इस तरीके से ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया, इस लोएस्ट पॉइंट और इस लोएस्ट पॉइंट को ज्वाइन करते हुए इस तरीके से हमने ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया है। अब यहाँ पे हमें क्या करने की जरूरत है, इसके बाद फाइनली यहाँ पे हमें ब्रेकआउट देखने को मिला है और जैसे यहाँ पे हमें ब्रेकआउट देखने को मिला है, यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे और ये जो पॉइंट होगा ये हमारे लिए क्या काम करेगा, ये हमारे लिए एसएल के रूप में काम करता हुआ दिखेगा। और अगर हम टारगेट प्राइस की बात करें तो पहला टारगेट प्राइस आप इस पाइवट पॉइंट को रख सकते हैं, दूसरा टारगेट प्राइस आप इस पाइवट पॉइंट को रख सकते हैं, या फिर इस स्विंग हाई को भी आप टारगेट के रूप में ट्रीट कर सकते हैं। यानी ये हमारा हो जाएगा टी वन, इसके करीब हमारा टी टू हो जाएगा। और इसी तरीके से आप बिग टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हैं। और सेम डे अगर हम बात करें तो सेम डे देख सकते हैं टी टू तक नहीं किया, यानी टारगेट टू को तो हिट नहीं किया, लेकिन टारगेट वन को आसानी से हिट कर दे, यानी यहाँ पे हमें अच्छा खासा प्रॉफिट मिल जाएगा। और अगर आप यहाँ पे ऑप्शंस में ट्रेड करना चाहते हैं तो यहाँ पे हमें जो ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट करना है 18,300 के करीब करना है, यानी हमें एक ब्रेकआउट लेवल मिल गया। तो यहाँ पे अगर हम ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं तो 18,300 के कॉल ऑप्शंस को यहाँ पे हम बाई कर सकते हैं, नहीं तो फ्यूचर्स में आप लेवल्स के बेसिस पे तो बाई साइड की तरफ जा ही सकते हैं। उसके बाद जैसे ही प्राइस हमारे टारगेट प्राइस को हिट किया, यानी लगभग इसने 18,350 के लेवल को टच किया, तो यहाँ पे हमें ऑप्शंस में भी लगभग 30 पॉइंट का प्रॉफिट हमें आसानी से मिलता हुआ दिख जाता है। और अगर आप फ्यूचर्स में ट्रेड करते हैं तो फ्यूचर्स में हमें 50 पॉइंट का प्रॉफिट आसानी से मिलता हुआ दिख जाता है। तो इसके बेसिस पे भी हम इंट्राडे निफ्टी, बैंक निफ्टी या किसी भी स्टॉक्स में ट्रेड करके प्रॉफिट बना सकते हैं। यहाँ पे हम और एग्जांपल देखते हैं। अगर हम थोड़ा सा आगे बढ़े तो यहाँ पे भी अगर आप बात करें सिक्सटीन्थ ऑफ नवंबर की, तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि क्या हुआ, ये आपका पाइवट पॉइंट है और ये आपका 200 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, दोनों के बीच में थोड़ा सा डिफरेंस है, लेकिन अगर हम कैंडल के साइज को देखें तो कैंडल का साइज काफी बिग बन रहा है और एक ही कैंडल इसको और इसको दोनों को टच कर रहा है और दोनों को काफी हद तक किसके रूप में ट्रीट करा, सपोर्ट के रूप में ट्रीट होता हुआ हमें दिख रहा है। तो यहाँ पे भी हम क्या फाइंड करेंगे, कोई हमें पैटर्न फाइंड करने की जरूरत है और पैटर्न अगर हमें नहीं मिलता, सपोज फॉर यहाँ पे हमें कोई पैटर्न नहीं मिल पा रहा है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस कैंडल के हाई को मार्क कर लेंगे और यहाँ पे लो को भी मार्क कर लेंगे और ये हमारे लिए एसएल के रूप में काम करेगा या फिर ये हमारे लिए ब्रेकडाउन के रूप में काम करेगा। यानी यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे, इसके ऊपर निकलते हैं हम बाई साइड की तरफ जाएंगे, या नहीं तो ये जो लेवल है हमारे लिए एसएल के रूप में काम करेगा। तो जिस भी तरफ हमें ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन देखने को मिलेगा उसके बाद जो भी आपका नेक्स्ट लेवल बनेगा वो हमारे लिए सपोर्ट या फिर स्टॉप लॉस के रूप में काम करता हुआ दिख जाएगा। अब यहाँ पे देखिए फाइनली वापस हमें ब्रेकआउट देखने को मिला, यहाँ पे हम बाई करेंगे, ये जो लेवल है अब हमारे लिए एसएल के रूप में काम करता हुआ दिख जाएगा। यानी यहाँ पे फाइनली हमारा एसएल यहाँ पे बना है व्हाइट लाइन के आसपास ही, और यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे। और बाई साइड की तरफ एंट्री कब लेंगे, इस कैंडल पे बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे जो कि आपका थ्री पी एम के आसपास बना है, और इसके बाद मार्केट क्लोजिंग में ज़्यादा टाइम भी नहीं है। तो अगर आप यहाँ पे थोड़ा सा रिस्क लेके ट्रेड करना चाहते हैं तो आप ट्रेड कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको एनी प्रॉफिट मिलता हुआ दिख रहा है। तो कई बार आपको प्रॉफिट मिलेगा, लेकिन थोड़ा सा मार्केट क्लोजिंग का टाइम है तो आप चाहो तो ट्रेड ले भी सकते हो, और अगर आप अवॉइड करना चाहते हो फॉर द सेफ्टी पर्पस तो आप इसको अवॉइड कर भी सकते हो। लेकिन यहाँ पे हमें प्रॉफिट मिलता हुआ अल्टीमेटली दिखा। उसके बाद अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी आपका 200 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज और पाइवट पॉइंट दोनों एक बराबर ही है, लेकिन सिंगल कैंडल इसको टच करके ऊपर निकल गया, यानी एक कैंडल के भरोसे यहाँ पे हम इसको सपोर्ट के रूप में नहीं मानेंगे। मैंने आपको बताया था कि एक कैंडल टच करके अगर ऊपर जाता है या सपोर्ट या रेजिस्टेंस मानता है तो वो हमारे लिए सपोर्ट रेजिस्टेंस नहीं होगा। मल्टीपल कैंडल आना चाहिए या फिर सेम लेवल को दोबारा या फिर तीन बार रिपीट करना चाहिए या फिर रिस्पेक्ट करना चाहिए। तो यहाँ पे हम इसके बेसिस पे बाय पोजीशंस इनिशिएट नहीं करेंगे। वापस से प्राइस आया है और इस लेवल को सपोर्ट के रूप में काम करता हुआ दिखा है, तब ये हमारे लिए सपोर्ट के रूप में काम करेगा। और यहाँ पे 200 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज और पाइवट पॉइंट में ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं है, तो दोनों हमारे लिए क्या काम किया, सपोर्ट के रूप में काम किया है। अब यहाँ पे क्या देखें, अब यहाँ पे अगर हम देखें तो ये तीनों कैंडल या फिर इन सबको एक साथ ज्वाइन कर ले तो आपका काफी हद तक मॉर्निंग स्टार कैंडलस्टिक पैटर्न जैसा फॉर्मेशन किया। एग्जैक्ट तो नहीं है लेकिन काफी हद तक ये मॉर्निंग स्टार कैंडलस्टिक पैटर्न जैसा फॉर्मेशन किया है। तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। लेकिन बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट कब करेंगे, जैसे ये व्हाइट लाइन को क्रॉस करके ऊपर निकलेगा, यानी हम इसी लेवल के आसपास बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे और ये जो हमारा लेवल बनेगा लगभग 13,360 के आसपास यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री ले सकते हैं, यानी 13,360 के करीब बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे। और ये जो पॉइंट होगा हमारे लिए 13,350 एसएल के रूप में काम करता हुआ दिखेगा, यानी यहाँ पे एसएल भी ज़्यादा बिग नहीं है, एसएल भी छोटा सा है। ये आपका है eighteen thousand, eighteen thousand three fifty हमारे लिए एसएल के रूप में काम करेगा। और उसके बाद यहाँ पे हमारा जो पहला टारगेट प्राइस होगा, नेक्स्ट पाइवट पॉइंट का लेवल है 18,400। तो यहाँ पे जो हमारे लिए टारगेट के रूप में काम करेगा वो करेगा 18,400। रिस्क रिवॉर्ड भी हमारे फेवर में ही है। उसके बाद अगर हम यहाँ पे देखें तो दोबारा से नीचे आया और इस लेवल को टच किया है और इस लेवल को यहाँ पे भी सपोर्ट के रूप में भी काम किया। तो अब फाइनली हमें ये दोनों लेवल जो है आपका 200 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज और पाइवट पॉइंट सपोर्ट के रूप में काम करता हुआ दिखा है। अब हम इसको सपोर्ट के रूप में मान करके ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं, जो हमने कंडीशंस रखा है यहाँ पे आके हमारे कंडीशंस को ये सेटिस्फाई किया है। तो अब हमें यहाँ पे कोई एक पॉजिटिव पैटर्न फाइंड करना है। तो अगर आप यहाँ पे गौर से देखें तो आपको क्या देखने को मिलेगा, आपको मॉर्निंग स्टार कैंडलस्टिक पैटर्न जैसा फॉर्मेशन देखने को मिलेगा। एग्जैक्ट तो नहीं है लेकिन उससे मिलता जुलता है, जिसके बेसिस पे हम ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम कैसे ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट करेंगे, जैसे ही प्राइस इस व्हाइट लाइन को ब्रेक करके ऊपर निकलेगा हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे। और ये लेवल अगर हम बात करें तो आपका 18,360 के करीब लेवल बनता है, यानी यहाँ पे हम जो बाई साइड की तरफ एंट्री हमारा होगा वो होगा 18,360 के लेवल के करीब। हमारा जो एसएल के रूप में काम करता हुआ दिखेगा वो लेवल होगा इसका लोएस्ट पॉइंट 18,350, 18,350 जस्ट 10 पॉइंट का एसएल है। चाहो तो आप थोड़ा सा और नीचे कर सकते हो। टारगेट प्राइस की अगर हम बात करें तो ये पॉइंट टारगेट प्राइस के रूप में काम करेगा 18,400 करीब, यानी यहाँ पे हमारा जो टारगेट बनेगा वो बनेगा आपका 18,400 का यहाँ पे हमारा टारगेट प्राइस बनेगा। तो देख सकते हैं टारगेट यहाँ पे हमारा 40 पॉइंट का और जो एसएल बन रहा है, छोटा सा एसएल बन रहा है सिर्फ 10 पॉइंट का। तो रिस्क रिवॉर्ड काफी हद तक हमारे फेवर में। आप चाहो तो इस टारगेट प्राइस के लिए जा सकते, नहीं चाहो तो आप अवॉइड कर सकते हो। लेकिन काफी हद तक देखिए हमारे टारगेट प्राइस के करीब आ गया, जस्ट 10 पॉइंट टारगेट प्राइस से नीचे है और उम्मीद है कि आगे भी ये हिट कर ही देगा। तो इस तरीके से हम इंट्राडे में इन सारे सिचुएशंस को देखते हुए ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं और इस तरीके से आप प्रॉफिट बना सकते हैं। सिमिलरली यहाँ पे हम बैंक निफ्टी पे भी आते हैं, लेकिन उससे पहले आपको एक चीज़ बताना चाहेंगे कि अगर आपको टेक्निकल एनालिसिस सीखना है डिटेल से फ्रॉम बेसिक टू एडवांस, तो उसके ऊपर हमने कोर्स डिजाइन किया। उसके लिए आपको हमारा मोबाइल ऐप Equity2Commodity को डाउनलोड करना होगा प्ले स्टोर से, नहीं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। और वहाँ पे आपको टेक्निकल एनालिसिस के बारे में इस तरीके से बताया कि आप एज ए इंडिपेंडेंट ट्रेडर काम कर सकते हैं, खुद से अपना ट्रेडिंग डिसीजंस ले सकते हैं। और वहाँ पे आपको फ्यूचर ऑप्शंस के बारे में भी बताया गया। फ्यूचर ऑप्शंस में भी आप बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक सीख के आप एज ए इंडिपेंडेंट ट्रेडर काम कर सकते हैं। स्टॉक मार्केट के बारे में बेसिक से लेके कंप्लीट एडवांस लेवल तक बताया गया, यानी जीरो से लेके आपको एडवांस लेवल तक बताया गया और इस तरीके से बताया गया कि आप स्टॉक मार्केट में अपना कैरियर भी बना सकते हैं। तो आप एक बार हमारा मोबाइल ऐप डाउनलोड करके जरूर कोर्स को विजिट कीजिए, पसंद आता है तो आप कोर्स को इनरोल कर सकते हैं।
तो यहाँ पे अब हम दूसरे एग्जाम्पल पे आते हैं बैंक निफ्टी वाले पे। बैंक निफ्टी में यहाँ पे देखें तो हमें सेम कंडीशंस को देखना है कि आपका 200 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज और पाइवट पॉइंट दोनों आपका एक साथ हो, दोनों आइदर सपोर्ट के रूप में काम करे या फिर रेजिस्टेंस के रूप में काम करे, बस यही कंडीशंस है। अब यहाँ पे देखिए आपका ये रहा आपका पाइवट पॉइंट और ये रहा आपका 200 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज। अब प्राइस क्या काम कर रहा है, दोनों के लिए प्राइस लगभग आपका रेसिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ दिख रहा है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसके बेसिस पे हम ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। जैसे प्राइस इसके नीचे क्लोजिंग दिया, यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे। ये पॉइंट हमारे लिए एसएल के रूप में काम करता हुआ दिख जाएगा। फिर हम इस टारगेट प्राइस के लिए डेफिनेटली जा सकते हैं। प्राइस आपका नीचे आया और इस टारगेट प्राइस को हिट किया और यहाँ पे रिस्क रिवॉर्ड भी काफ़ी हद तक हमारे फेवर में ही है। उसके बाद वापस से अगर आप यहाँ पे देखें और यहाँ पे एक और चीज़ जो रेजिस्टेंस के रूप में काम किया, सिंगल कैंडल नहीं काम किया, देख सकते हैं one two three four, four candle लगातार आपका रेजिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ दिखा है। और उसके बाद जैसे ही प्राइस आपका इसके करीब आया तो इसको भी आपका काफी हद तक रेजिस्टेंस के रूप में ट्रीट किया, फिर प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ गिरा है। तो हमें यही देखना है, किसी एक सिंगल कैंडल पे भरोसा नहीं करना है। यहाँ पे भी अगर आप बात करें तो देख सकते हैं यहाँ पे भी क्या है आपका 200 डे ईएमए और आपका पाइवट पॉइंट दोनों आपका रेजिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ दिखा है। और उसके बाद जैसे ही इसको ब्रेक करके ऊपर निकला, हम बाई साइड की तरफ एंट्री ले सकते हैं। ये पॉइंट हमारे लिए एसएल के रूप में काम करेगा। फिर हम इस टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हैं जो कि ग्रेजुअली उस टारगेट प्राइस की तरफ बढ़ रहा है। तो इस तरीके से हम इंट्राडे में ट्रेड करके आसानी से प्रॉफिट बना सकते हैं। और यहाँ पे जो हम इंट्राडे में ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर रहे हैं, 200 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज और पाइवट पॉइंट, बस इस दो इंडिकेटर का इस्तेमाल करें और यहाँ पे आपको ट्रेड का एक्यूरेसी लेवल हाई होगा। आपको ट्रेड कम मिलेगा लेकिन जो भी मिलेगा एक्यूरेसी लेवल ज़्यादा होगा। तो उम्मीद करते हैं ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप वीडियो मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।